नमस्कार, Sai Son Study Zone में आप सभी लोगों का स्वागत है। और आज के अध्ययन का विषय है रहीम। तो कवि रहीम अकबर के दरबार के नौ रत्नों में एक थे। इनका जन्म 17 दिसंबर 1556 को लाहौर में हुआ था और इनकी मृत्यु 1 अक्टूबर 1627 को हुई थी। इनका पूरा नाम अब्दुल रहीम खाने खाना था। इनके पिताजी का नाम बैरम खान और माताजी का नाम सुल्ताना बेगम था। रहीम कवि के दोहे हमें जीवन में बहुत ही प्रेरणा प्रदान करते हैं और आज उनके द्वारा बताए हुए, सिखाए हुए या उनके द्वारा रचित कुछ दोहों का अध्ययन हम लोग करेंगे। तो आइए इसकी शुरुआत करते हैं। सबसे पहला दोहा इनका क्या कहता है? रहीमन वे नर मर चुके, जे कहू मांगन जाही, उनते पहले वे मुए, जिन मुख निकसत नाही। एक बार फिर से इसको पढ़ा जाए। रहीमन वे नर मर चुके, जे कछु मांगन जाही, उनते पहले वे मुए, जिन मुख निकसत नाही। ये खूबसूरत दोहा इसके माध्यम से रहीम कवि हमें इस बात की शिक्षा दे रहे हैं कि मांगना एक अपमानजनक कार्य है। मांगने वाला व्यक्ति मृत के समान होता है, उसमें लाज, शर्म और मर्यादा का अभाव होता है। लेकिन परिस्थिति कब किसके साथ कब क्या हो जाए ये किसी को नहीं पता, तो मांगना मजबूरी भी बन जाती है। तो मानव जीवन में जब व्यक्ति किसी के सामने, किसी के समक्ष हाथ फैलाता है, उससे कुछ मांगता है, तो वो बहुत ही छोटा हो जाता है और मरे हुए के समान होता है। लेकिन आगे दोहे में रहीम कवि जी बताते हैं कि वैसा व्यक्ति जिसके पास अगर कोई मांगने के लिए आ गया है और उसके मुंह से ना निकल जाता है, वो मना कर देता है और अनादर भरे शब्द भी कह डालता है, तो ऐसे व्यक्तियों को रहीम कवि कहते हैं कि वो उनसे पहले भी मर चुके हैं।
मांगने वाले से पहले वो मरे हुए हैं, वो गिरे हुए हैं, वो पतित हैं। तो परिस्थिति का हाल ये किसी को नहीं मालूम है। तो अगर कोई आपके पास, मेरे पास या फिर कभी भी कोई मांगने वाला, कोई गरीब, कोई बेसहारा, कोई लाचार, समय का मारा हुआ अगर कोई आपसे सहायता के लिए आता है तो आपको उसकी मदद करनी चाहिए और जो वो मांग रहा है उसे प्रेम पूर्वक प्रदान करना चाहिए। और अगर नहीं कर पाते तो कृपया उसका अनादर ना करें और प्यार भरे शब्दों में उसे मना कर दें। तो ये खूबसूरत दोहा रहीम का हमें बहुत बड़ी सीख देता है, जिसे हमें याद रखना चाहिए। तो हमें पहले मरने की ज़रूरत नहीं है। हमें अगर कोई मांगने वाला व्यक्ति हमारे सामने है, हमारे पास आता है, तो हमें ज़िंदा रहने की ज़रूरत है, मरने की आवश्यकता नहीं है। और रहीम कवि को अगर हम याद रखेंगे तो जीवित रहकर लोगों की मदद करना हमारा धर्म होगा, दया करना हमारा धर्म होगा। धन्यवाद।